हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल यूआरएल में, जहाँ मिलता है आपको समय समय पर राइट अपडेट। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ RAILWAY RECRUITMENT BOARD की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से न्यू वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर आपके पास होना चाहिए इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए, सारी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो बस आप चैनल पर अगर नए हैं, आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं हमारा, तो सबसे पहले तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाली हर वीडियो की notification आप तक सबसे पहले पहुंच जाए और आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ, क्योंकि हम ऐसे ही नए नए वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैं आपको सारी डिटेल बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, तो आप वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिए। तो government of India ministry of railway railway recruitment board की तरफ से यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है, जिसका डिटेल एम्प्लॉयमेंट notification मेरे पास यहाँ पर है, यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। इसका सी ई एन नंबर है दो दो हज़ार चौबीस, ठीक है। तो सी ई एन नंबर के हिसाब से आप यहाँ पर जो है अप्लाई करेंगे। तो RAILWAY RECRUITMENT BOARD में ये जो वैकेंसी निकली है, इसमें क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपके पास होना चाहिए, चलिए हम यहाँ पर देख लेते हैं। रिक्रूटमेंट ऑफ टेक्नीशियन, टेक्नीशियंस के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। और अगर आप रेलवे में टेक्नीशियन के रूप में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर ओपनिंग डेट्स की कि इसकी ओपनिंग डेट क्या है, इसकी क्लोजिंग डेट क्या है, ठीक है। तो फॉर्म जो ओपन हो गए वो है 9 मार्च 2024 से, और इसकी जो लास्ट डेट है फॉर्म फिलअप करने की वो 8 अप्रैल 2024 है। मतलब 9 मार्च से लेकर 8 अप्रैल तक आप फॉर्म भर पाएंगे, मतलब लगभग लगभग पूरा एक महीने का आपके पास टाइम है। तो आठ मा-, आठ अप्रैल ग्यारह बज के उनसाठ मिनट तक आप फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। इसके बाद आप अपना जो फॉर्म आपने किया है उसमें अगर आपकी कुछ गलतियां हो गई तो उसको भी आप करेक्शन कर सा-, कर सकते हैं 9 अप्रैल से 18 अप्रैल तक। उसके बाद हम वैकेंसीज की बात करें कि कौन-कौन सी वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है, तो यहाँ पर देखिए, application are invited from eligible candidate for the following post mention in the below. तो यहाँ पर दो पोस्ट निकली है जिसके लिए आप सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन ही अप्लाई कर पाएंगे। सबसे पहली पोस्ट है यहाँ पर टेक्निकल ग्रेड फर्स्ट सिग्नल के लिए और दूसरी है टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए। तो टेक्निकल, अ, ग्रेड सिग्नल के लिए यहाँ पर लेवल 5 का, अ, जो है पे लेवल रहेगा, जो कि बी वन मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ पर रहेगा। 29,200 की इनिशियल पे सैलरी रहेगी और एक हज़ार बानवे पद है, ठीक है। टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए लेवल 2 19,900 का सैलरी और नेक्स्ट ए देखना पड़ेगा मेडिकल स्टैंडर्ड के लिए 18 से 33 वर्ष की आयु आपकी होनी चाहिए और 8,052 पद यहाँ पर रखे गए। टोटल पद की अगर हम बात करें तो 9,144 पद यहाँ पर है जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं।
ठीक है, तो अलग-अलग रेलवे जोन में यहाँ पर अलग-अलग वैकेंसीज निकाली गई है। अब क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपके पास यहाँ पर होना चाहिए उसके बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो इसमें आपकी एज, आपकी नेशनलिटी, आपका एकेडमिक हिस्ट्री, सारी डिटेल यहाँ पर होती है। ठीक है, तो एज का मैंने आपको बता दिया और मैं एक बार कंफर्म आपको कर दूंगा कि किस जॉब के लिए या किस पोस्ट के लिए कितनी एज आपकी होना चाहिए। ठीक है, और क्या आपके पास यहाँ पर जो है नेशनलिटी होना चाहिए। तो नेशनलिटी क्या सबसे पहले बात करें तो आप सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, तभी आप फॉर्म भर पाएंगे। एज की हम बात करें तो टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट के लिए अट्ठारह से तैंतीस साल और टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए अट्ठारह से तीस साल की यहाँ पर जो है एज मांगी गई है। एज रिलैक्सेशन की हम बात करें तो S C S T O B C candidate को, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स को जो है एज में रिलैक्सेशन दिया गया है। फीस की हम बात करें यहाँ पर तो एग्जामिनेशन फ़ीस सारे कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये है और ऐसे कैंडिडेट जो S C S T ex serviceman, female, transgender या माइनॉरिटी से आते हैं तो उनके लिए ढाई सौ रुपये चार्ज यहाँ पर रहेगा। ठीक है, मोड ऑफ पेमेंट तो आप ऑनलाइन पेमेंट यहाँ पर कर पाएंगे। ठीक है, और कैटेगरी स्पेसिफाई करने के लिए आपको यहाँ पर कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। ठीक है, तभी आपको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर कि इसमें जो है आप कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए आपका जो है पैटर्न दिया गया एग्जाम पैटर्न कि जनरल अवेयरनेस आपका दस क्वेश्चन रहेंगे, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग पंद्रह, बेसिक ऑफ कंप्यूटर बीस, मैथमेटिक्स बीस और बेसिक साइंस पैंतीस। सौ क्वेश्चन रहेंगे, सौ नंबर का पेपर रहेगा जिसके लिए आपको नब्बे मिनट का टाइम दिया जाएगा। अगर आप पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है तो आपको एक्स्ट्रा थर्टी मिनट दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये रहेगा। उसके बाद सी बी टी टू रहेगा, तो आपको सी बी टी टू के लिए भी यहाँ पर प्रिपरेशन करनी होगी। तो इसका एग्जाम पैटर्न यहाँ पर दिया है, इसके notification की लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप उसका notification भी पढ़ पाएंगे। ठीक है, notification पढ़ने के बाद ही आप यहाँ पर जो है अप्लाई करें। चलिए हम बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट कि आप कैसे इसमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अपना कर पाएंगे। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसी वेबसाइट पर आपको आना होगा और वहीं से आप जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसकी लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। अब यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है, क्रिएट एन अकाउंट पर क्लिक करना है। अब जैसे ही क्रिएट एन अकाउंट पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना एक अकाउंट क्रिएट करना होता है। ठीक है, अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट है तो आप डायरेक्ट यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। तो क्रिएट एन अकाउंट पे आपको अकाउंट क्रिएट करना होगा, जिससे आपको सबसे पहले कंट्री ऑफ नेशनलिटी आप सेलेक्ट करना है इंडिया। ठीक है, इसके बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन देनी है, जिसमें सबसे पहले आपको फुल नेम डालना है, फिर आपको फुल नेम रीटाइप करना है, फिर आपको अगर आपने नाम चेंज किया तो यस कर, अदरवाइज नो कर दे, फिर डेट ऑफ बर्थ, फिर retype date of birth, gender आपको सेलेक्ट करना है, फिर री सेलेक्ट करना है आपको जेंडर, मतलब हर चीज़ आपको दो बार करनी है। फादर नेम, फिर रीटाइप मदर नेम, फिर रीटाइप मदर नेम, फिर आधार वेरिफिकेशन आपको यहाँ पर करना होता है। तो आपको आधार नंबर डालना है और यूजिंग आधार वेरीफाई आपको यहाँ पर करना होगा। अगर आपके पास आधार नहीं है तो I don't not I do not have Aadhaar का ऑप्शन आपको चूज़ करना है। फिर कॉन्टैक्ट डिटेल डालनी है, ईमेल एड्रेस डालना है, उसकी ओटीपी डालनी है, मोबाइल नंबर डालना है, उसको ओटीपी डालनी है। मतलब ईमेल एड्रेस डालने के बाद आपको जनरल ईमेल ओटीपी पर क्लिक करना है, ओटीपी आई वो आपको वेरीफाई करना होता है, ठीक है। देन उसके बाद आपको पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड क्रिएट करना है तो आप अपना जो पासवर्ड याद रखें वो आपको क्रिएट करना है। कैप्चा यहाँ पर जो डला है, कैप्चा यहाँ पर डालकर preview and create an account पर क्लिक करना है। इसके बाद आपका एक अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। फिर आप लॉगिन करेंगे, उसके बाद सारी डिटेल अपनी वहाँ पर जोन वाइज भरेंगे, तो इस टाइप से आप फॉर्म भर पाएंगे।